दोस्तो ये दादा जी सबसे पहले गोल अकार का एक मार्क कर लेते हैं मार्क करने के बाद कुछ पतली पतले बांसों को लेते हैं और उसको आपस में एक तरीके से गुथने लगते हैं और काफी दिर लात घुसों की बारिस करने के बाद ये अच्छे से उनको गटोरा जैसा गोल कर देते हैं फिर ये दादा जी आगे में बढ़ी हुए भाग को अच्छे से कैची से कटिंग करने लगते हैं ताकि हाथ में कोई जख्मना हो गरतन को थोड़ा लजीला बनाने के लिए फिर से उसका पैड से मालिस करने लगते हैं फिर एक और बास की बत्ति को लेते हैं और अच्छे से फॉल्ड करके वहाँ पे लगाने लगते हैं जब ये बनके तयार होगा तो कितना प्यारा लगेगा देखने में लेकिन यार उससे पहले वीडियो को एक लाइक करके चनल को सस्क्राइब कर लेना और कॉमेंट में अपने प्यारे देश का नाम जरूर लिखना दोस्तों ये तो दादा जी प्यारे से साजी बना दिया आपके बासा में क्या बोलता है कोमेंट में जरूर लेखिएगा अगर आप हमें इस्टाग्राम या फेस्बूक से देख रहे हैं तो फोलो कर लेना